नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आप सबके अपने YouTube चैनल Pariksha Plus पर। आज की वीडियो में हम लोग फिर से नेक्स्ट पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। कल मैंने आपको 2018 के प्रीवियस ईयर के मैथ्स के 15 क्वेश्चन करा दिए थे। आज की वीडियो में नेक्स्ट 15 क्वेश्चन कराने वाली हूँ, यानी कि दो पार्ट में आपका 2018 का जो प्रीवियस ईयर पेपर है यूपी टेट का वो कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि आप किसी भी एग्जाम को देने जाते हैं पर आपके एग्जाम के लिए जो प्रीवियस ईयर होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। क्लियर है? वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को बता दूं, हमारे यहाँ पे बैचेस चल रहे हैं। बैच आप अगर इनरोल करना चाहते हैं तो आप हमारे प्ले स्टोर से हमारे ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आपको जो भी क्वेरी है आप यहाँ इन नंबर्स पे कॉल करके अपनी क्वेरीज को सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है आप सभी को? बिना टाइम को गवाए हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका कि 80 सेंटीमीटर व्यास के एक वृत्ताकार पार्क में अधिकतम क्षेत्रफल का एक वर्गाकृत आकार का खेल का मैदान है। खेल के मैदान का क्षेत्रफल क्या है? देखो, देखने में तो बहुत बड़ा सवाल लग रहा है, ठीक है, लिंग्विस्टिक क्वेश्चन है, लेकिन सवाल सॉल्व एक मिनट में हो जाएगा। आप सभी को बताती हूँ कैसे हो जाएगा। जो जो सवाल बता रहा है वो वो हम लोग करते जाएंगे, ठीक है। 80 सेंटीमीटर व्यास का एक वृत्ताकार पार्क है, मान लो ये कोई वृत्त है और 80 सेंटीमीटर का ये कोई व्यास है, ठीक है। ये आपका कितने का है? 80 सेंटीमीटर, ठीक है। अधिकतम क्षेत्रफल का एक वर्गाकृत आकार का खेल का मैदान है। अब इसमें वर्ग एक बना देंगे इस तरीके से। ये हमारा खेल का मैदान है वर्गाकार। अब हम लोग अगर ध्यान से देखें तो अगर ये वर्गाकार खेल का मैदान है और ये वृत्त का व्यास था तो यही तो इसका विकर्ण हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो हमें एक्चुअली क्या दिया गया है? वर्ग का विकर्ण दिया गया है और हमें वर्ग का क्षेत्रफल निकालना है। क्लियर है? अब वर्ग का जो विकर्ण होता है वो क्या होता है? विकर्ण का जो फॉर्मूला होता है आपका वो क्या होता है? भुजा अंडर रूट टू होता है कि नहीं होता? अब ये हमें 80 दिया है, बराबर भुजा हम ए मान लेंगे तो अंडर रूट टू, ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 80 बटे रूट टू। रूट टू को हम ऊपर नीचे गुणा कर देंगे, ठीक है। तो ए की वैल्यू आपकी कितनी आई? 80 बटे रूट टू। रूट टू को जब हम ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो क्या आएगा? ए बराबर 80 रूट टू अपॉन टू, ठीक है। Under root two under root two two हो जाएगा। दो से अस्सी काट देंगे तो कितना बचेगा? चालीस अंडर रूट टू। अब हमारी ए की वैल्यू आ गई, मतलब वर्ग की भुजा आ गई हमारी कितनी? चालीस अंडर रूट टू, ठीक है।
वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा स्क्वायर। भुजा स्क्वायर यानी कि ए का स्क्वायर यानी कि क्षेत्रफल हमारा कितना हो जाएगा? चालीस अंडर रूट टू का होल स्क्वायर। अब चालीस का स्क्वायर पहले कर लो, चालीस का स्क्वायर होता है सोलह सौ, अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे दो, बराबर कितना आपका आंसर आ जाएगा? बत्तीस सौ आंसर आ जाएगा। बत्तीस सौ मीटर स्क्वायर आपका यहाँ से आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है आप सभी को? पहला क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू आपसे पूछ रहा है कि 240 अंक की परीक्षा में एक छात्र ने बावन अंक प्राप्त किए हैं, पाई चार्ट से संबंधित कोड क्या है? ठीक है, अब देखो पाई चार्ट में क्या होता है, आपको डिग्री में निकालना रहता है। एक डिग्री की वैल्यू आपकी कितनी होती है? 360। क्लियर है आप सभी को? अब देखें तो भाई हमें 240 अंक दिए गए हैं, तो 240 अंक जो होंगे वो हमारे किसके बराबर हो जाएंगे? 360 डिग्री के बराबर हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे? होगा कि नहीं होगा? अब हम अगर यहाँ से एक अंक की वैल्यू निकालें तो कितनी हो जाएगी हमारी? 360 बटे दो सौ चालीस। लेकिन हमें निकालना कितना है? बावन अंक प्राप्त किए हैं, तो बावन की अगर हम वैल्यू निकालेंगे तो 360 बटे दो सौ चालीस गुणा बावन, यही तो होगा। अब इसको सॉल्व करना है आपको, सॉल्व कर लेंगे आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, सॉल्व करके आपका जो भी आंसर आएगा आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। वैसे इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी आएगा, 78 डिग्री। काट पीट के आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। छानक छत्तीस, छः चौको चौबीस, ठीक है, और चार से इसको काट दें, चार एकन चार, चार तीन बारह, तेरह छिंग अठहत्तर, अठहत्तर डिग्री आपका ये आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका कि पी का पी प्रतिशत छत्तीस है, तो पी का पी प्रतिशत छत्तीस है तो पी किसके बराबर है? अब सवाल को सॉल्व करते हैं। पी का पी प्रतिशत यानी कि पी अपॉन हंड्रेड बराबर छत्तीस है, तो पी किसके बराबर है? अब देखो P into P P square हो जाएगा, सौ इधर चला जाएगा आपका छत्तीस सौ के बराबर हो जाएगा, तो पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी? अंडर रूट छत्तीस सौ। अंडर रूट छत्तीस सौ किसकी वैल्यू होती है? साठ की। साठ आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे इन्होंने पूछा है कि तेईस सौ बावन को इन्होंने दो की पावर एक्स, तीन की पावर वाई, सात की पावर जेड लिखा हुआ है, तो x plus y plus z का मान क्या होगा? ठीक है, अब कैसे सॉल्व करेंगे इसको? देखो तेईस सौ बावन को हम सबसे पहले दो, तीन और सात के जो गुणनखंड है उसमें सॉल्व कर लेते हैं। तो सीधे से सीधे हम तेईस सौ बावन के गुणनखंड निकालते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, दो से करेंगे। दो से करेंगे तो हमारा कितनी बार जाएगा, वन, दो एकन दो, दो एकन दो, दो सत्ते चौदह, दो छंग बारह। ठीक, फिर से दो से करेंगे, दो पंचे दस, और दो अट्ठे सोलह, दो अट्ठे सोलह, क्लियर है। फिर से दो से करेंगे, दो दूनी चार, दो निम अठारह, दो चौको आठ, ठीक है। अब करेंगे हमारा किससे जाएगा, दो से, दो से तो जाएगा नहीं, तो ये हमारा जाएगा तीन से, तीन निम सत्ताईस, तिरसठ चौबीस, ठीक, अठानवे हो गया, अठानवे हो गया, तीन निम सत्ताईस, अट्ठाईस उनतीस, तिरसठ चौबीस। अभी एक बार दो से फिर से चला जाएगा, यानी कि यहाँ पे, ठीक है। तो दो एकन दो, दो निम अठारह, दो सत्ते चौदह, ठीक है, दो एकन दो, दो चौको आठ, यार गलत हो रहा, वन फोर्टी सेवन आएगा। अब ये दो से नहीं जाएगा तो ये तीन से जाएगा, तीन से जाएगा तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, तीन चौको बारह, तीन निम सत्ताईस, ठीक, तीन के बाद ये सात से जाएगा, सात सत्ते उनचास, सात से फिर एक बार, यानी कि दो की पावर तीन, दो की पावर चार, तीन की पावर एक और सात की पावर दो, दो की पावर चार, तीन की पावर एक और सात की पावर दो, यही तो आएगा हमारा। अब हम लिख लेते हैं, दो की पावर चार, तीन की पावर एक और सात की पावर दो। अब इसको हम इक्वल कर लेंगे, दो की पावर एक्स इंटू तीन की पावर वाई इंटू सात की पावर जेड से। अब एक्स की वैल्यू कितनी आ गई चार, वाई की वैल्यू कितनी आ गई एक, जेड की वैल्यू कितनी आ गई दो। X plus Y plus Z आपसे पूछा है तो चार प्लस एक प्लस दो बराबर कितना आ जाएगा, चार दो छः और एक सात, सात आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव आपसे पूछा है कि सौ के समभाजकों की संख्या क्या होगी। बहुत आसान सवाल है, मैं चाहूंगी कि आप लोग इस सवाल को खुद से सॉल्व करें और हमें कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दें। अगर आपको ये सवाल नहीं आता है तो आप डायरेक्ट उसमें लिख सकते हैं कि मैम मुझे ये सवाल नहीं आया है, मैं नेक्स्ट वीडियो में इस सवाल को एक्स्ट्रा लेके समझा दूंगी। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले घन से तीन सेंटीमीटर भुजा वाले घन को अलग किया जाता है तो कितने घन बनेंगे, ठीक है, ये आपसे पूछा गया है। अब देखो पंद्रह सेंटीमीटर बड़ा घन होगा और तीन सेंटीमीटर का छोटा घन होगा, तो पंद्रह सेंटीमीटर वाला जो घन है उसका पहले हम आयतन निकाल लेते हैं। घन का आयतन क्या होता है, भुजा क्यूब। तो भुजा क्यूब यानी कि पंद्रह गुणा पंद्रह गुणा पंद्रह हो जाएगा बड़े वाले का। लेकिन अब हमें तीन सेंटीमीटर वाले उससे निकालने हैं तो हम उसका भी तो आयतन निकालेंगे, तो जो उसका आयत <clears throat> उसका आयतन होगा वो आप उससे डिवाइड कर देंगे। तो जो तीन सेंटीमीटर वाला है उसका भी भुजा क्यूब करेंगे तो तीन गुणा तीन गुणा तीन आएगा, बस डिवाइड कर दो आंसर आ जाएगा। पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच आंसर आएगा, यानी कि एक सौ पच्चीस घन आपके बनाए जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका कि यदि तीन क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका कि यदि, एक सेकेंड, यदि तीन की पावर वन नाइन एट नाइन सात से विभाज्य है, ठीक है, तो शेषफल इन्होंने पूछा है, शेषफल क्या होगा? क्लियर है आप सभी को? देखो ये वाला जो है वो क्वेश्चन मेथड से लगेगा और इसे टैब पे समझाना मुश्किल है, इसलिए आपको ये आ, सर बोर्ड पे समझा देंगे, इसके लिए आप परेशान मत होइए। तो क्वेश्चन नंबर सेवन आपको सर बोर्ड पे समझा देंगे, यहाँ पे ये लिखना आसान नहीं होगा, ठीक है। तो इस सवाल को स्किप करते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट है आपका कि एक बहुभुज के आंतरिक कोणों का योग 2160 डिग्री है, बहुभुज की भुजाओं की संख्या क्या है? इसके लिए आपको एक छोटा सा फॉर्मूला याद होना चाहिए, अगर आपको फॉर्मूला नहीं याद है तो आप इस सवाल को नहीं कर पाएंगे। देखो बहुभुज के अंतःकोणों का जो योग होता है वो क्या होता है, अंतः कोणों का योग बराबर होता है आपका n minus two into one eighty, ठीक है। अब देखो बहुभुज के आंतरिक कोणों का योग 2160 है, 2160 बराबर बहुभुज की भुजाओं की संख्या हमें निकालनी है, तो n minus two, N की वैल्यू निकालनी है और इंटू वन एट्टी होता ही है। एक जीरो से एक जीरो काटो, अठारह से ये काट दो, अठारह एक अठारह और तीन, अठारह दूनी छत्तीस, n minus n minus two बराबर बारह, यानी कि n की वैल्यू जो हो जाएगी बारह दो चौदह, चौदह यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ से सही हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका न्यूनतम और गैर ऋणात्मक, न्यूनतम और गैर ऋणात्मक रूढ़ पूर्णांक क्या है? ये सवाल शायद गलत है, इसमें ये सवाल नहीं था, एक मिनट मुझे आप चेक कर लेने दीजिए फिर मैं बताती हूँ। एक्चुअली गाइज ये सवाल ये नहीं था, इसको मैं काट के दोबारा से बताती हूँ आपको। ये सवाल ये नहीं था, यहाँ पे आपसे पूछा गया था कि सबसे छोटी, सबसे छोटी ऋणेतर अभाज्य संख्या कौन सी है, अभाज्य संख्या आपसे पूछी थी, ठीक है। ये गलती से टाइप हो गया था तो माइंड मत करिएगा। आपसे ये सवाल पूछा था तो आपको सभी को पता होना चाहिए कि सबसे छोटी जो आपकी अभाज्य संख्या है वो दो होती है, ठीक है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि एक होती है या दो होती है, इसमें बहुत सारे लोग गलत कर जाते हैं। ध्यान रखिएगा आपका इसका आंसर दो आएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका कि एक सही एक बटे दो प्लस ग्यारह सही एक बटे दो प्लस एक सौ ग्यारह सही एक बटे दो प्लस एक सौ ग्यारह और वन सही एक बटे दो किसके बराबर होगा। सबसे पहले आप इसको सॉल्व करते हैं। दो एकन दो और एक तीन बटे दो प्लस ग्यारह दूनी बाईस और एक तेईस बटे दो प्लस दो सौ बाईस दो सौ तेईस बटे दो plus two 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 three by two. ठीक, अब बाई टू तो यही रहेगा हमारा, इन सबको ऐड कर लेते हैं, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह, दो एक तीन दो पाँच दो सात दो दो चार और दो। ठीक, अब इससे इसको काट दो, वन टू दो तीन छः दो छः बारह, वन टू थ्री सिक्स है आपका क्या, ऑप्शन नंबर ए यहाँ से आपका राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आपका हो जाएगा वन टू थ्री सिक्स। बात कर लेते हैं इलेवन की। इलेवन आपसे पूछ रहा है कि A into B A square plus B square minus A B है, तो नाइन इंटू टेन का मान क्या होगा। अब इसी में नाइन, ए की जगह नाइन रख दो, बी की जगह टेन रख दो, ए की जगह नाइन बी की जगह टेन, तो ए स्क्वायर यानी कि नौ का स्क्वायर इक्यासी प्लस बी का स्क्वायर यानी कि सौ माइनस ए बी यानी कि दस गुणा नौ बराबर नब्बे। अब एक सौ इक्यासी में से अगर आप नब्बे घटाएंगे तो आपका कितना आंसर आएगा, नाइन्टी वन। नाइन्टी वन यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? तो आपका आंसर हो गया एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन का नाइन्टी वन आंसर। क्लियर है? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे पूछ रहा है कि यदि x और y गैर शून्य वास्तविक संख्याएं हैं तो x square plus x y plus y square क्या होगा? हमेशा हमेशा ऋणात्मक होगा या शून्य होगा या धनात्मक होगा या ऋणात्मक और धनात्मक दोनों होगा। देखो अब मैं आपको इसको छोटा सा आंसर छोटे छोटी सी चीज़ देकर समझाना चाहती हूँ कि मान लो अगर आप दोनों चीज़ों को पॉजिटिव लेते हैं तो तो ये हमेशा ही पॉजिटिव आएगा, मतलब धनात्मक आएगा। लेकिन मान लो एक को वैल्यू हम प्लस में ले लेते हैं, एक की वैल्यू हम माइनस में ले लेते हैं, ठीक है। मान लो हम x की वैल्यू एक ले ले रहे हैं, y की वैल्यू माइनस टू ले ले रहे हैं, तो अगर हम एक करेंगे तो ये तो वन आएगा, ठीक है, और ये वाली चीज़ हमारी माइनस में आ जाएगी वन माइनस टू प्लस, अब माइनस टू का स्क्वायर अगर हम करेंगे तो क्या होगा, माइनस टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा, यानी कि फोर तो बड़ा होगा तो भी धनात्मक आ जाएगा, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा कि इसकी वैल्यू हमेशा धनात्मक होगी। क्लियर है आप सभी को? क्वेश्चन नंबर थर्टीन की अब बात कर लेते हैं। थर्टीन में आपसे पूछा है कि इस स्थान पर क्या आएगा, ठीक है, इस स्थान पर आपका क्या आएगा ये आपसे पूछा गया है। अब इसमें एक तरीके का ये रीजनिंग का सवाल है, इसमें आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि कौन तरीके का लॉजिक लग रहा है। जो लॉजिक मुझे समझ में आ रहा है वो तो मेरे हिसाब से यही हो रहा है कि देखो पहले इन दोनों संख्याओं को देख लो, चार तीन सात छः और एक सात बीच वाली संख्या मिल गई, तीन दो पाँच चार एक पाँच बीच वाली मिल गई, आठ सात पंद्रह नौ छः पंद्रह बीच वाली मिल गई, छः पाँच ग्यारह और सात चार ग्यारह, यानी कि ग्यारह आपका आंसर हो जाएगा। बीच में आपका जो आएगा वो क्या आएगा, ग्यारह। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की।
फोर्टीन आपसे कह रहा है कि ए की पावर बी बराबर है आपका 125, क्लियर है। तो बी की पावर ए की वैल्यू आपसे पूछी है। अब देखो ए की पावर बी यानी कि अब ए की जगह क्या रखेंगे आप, हमें तो यही दिख रहा है कि पाँच की पावर तीन में हमारे 125 आता है, पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यानी कि ए की वैल्यू पाँच है, बी की वैल्यू तीन है, बी की वैल्यू तीन है, ए की वैल्यू पाँच है। अब तीन की पावर पाँच की वैल्यू निकाल लो, तीन त्रिका नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी तिया दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस आपका ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फोर्टीन का। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। <coughs> सॉरी फिफ्टीन में आपसे पूछ रहे हैं कि एक से दस तक की सभी प्राकृत संख्याओं से विभाज्य न्यूनतम संख्या कौन सी है, ये आपसे इन्होंने सवाल पूछा है, ठीक है। इसका आपको आंसर देना रहेगा कि आपको कैसे करना है। अब देखो सबसे इसका क्या करेंगे, सबसे पहले आप एक से दस तक की संख्याओं का क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे। एलसीएम निकालेंगे तो आपका कितना आएगा, आप सभी एलसीएम निकाल के देखिएगा, आपका एलसीएम आएगा टू फाइव टू ज़ीरो, ठीक है। अब इससे विभाज्य न्यूनतम संख्या कौन सी होगी, देखो टू फाइव टू ज़ीरो से विभाज्य जो आपकी न्यूनतम संख्या होगी वो कौन सी होगी, सबसे छोटी संख्या इन्होंने पूछी है। पहली बात तो आपका ये ऑप्शन इन्होंने गलत दे दिया है, यहाँ पे टू फाइव फाइव ज़ीरो है, ठीक है। अगर ये टू फाइव टू ज़ीरो होगा तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे टू फाइव फाइव ज़ीरो है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा, क्योंकि न्यूनतम संख्या फाइव फाइव ज़ीरो फोर ज़ीरो जो इससे कटेगी। इसमें आपको सबसे पहले लासा निकालना रहेगा एक से दस तक का, वो आप निकाल के खुद से करिएगा। अगर आप निकाल लेते तो आपको ये वैल्यू मिलेगी, इस वैल्यू से हमारी पहले वाली वैल्यू कट जाएगी, ठीक है। तो I hope आपको ये सवाल समझ में आए होंगे, पंद्रह सवाल। अब आपका दो हज़ार अठारह का जो मैथ्स का पेपर है वो मैंने सॉल्व करा दिया है। अगर आपको कोई भी इशू आता है, कोई भी सवाल में प्रॉब्लम आती है तो कमेंट में कमेंट कीजिए, आपको मैं या आलोक सर जो भी आप प्रॉब्लम होगी उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। बाकी जो आपका क्वेश्चन मेथड वाला सवाल है वो आपको आलोक सर बोर्ड पे करवा देंगे, ठीक है। तो बस आज की वीडियो में I hope इतना ही, और आपको पता ही है कि एल टी ग्रेड का हमारा बैच चल रहा है, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए नई वीडियो के साथ। आपका सब्जेक्ट हो सकता है चेंज हो या फिर किसी और प्रीवियस ईयर के साथ हम लोग मिलेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिएगा।